मैं हूँ रत्ना और मेरी रसोई में आपका हमेशा की तरह एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। मैं सबसे पहले आप लोगों से माफ़ी चाहती हूँ कि इस बीच काफ़ी लंबा गैप हो गया। एक्चुअली मेरी तबीयत कुछ दिनों से ख़राब चल रही थी तो वीडियो मैं बना नहीं पा रही थी। लेकिन आज मैं आपसे प्रॉमिस करती हूँ कि अब मैं आपकी मनपसंद रेसिपीज़ को लेकर बराबर आती रहूँगी और आपकी हेल्प करूँगी। आज जो मैं रेसिपी लेकर आई हूँ उसका नाम है चमचम। फ्रेंड्स, अगर ये रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपीज़ को बनाना।
ये मिठाई बनाने के लिए हमें चाहिए गाय का दूध, नींबू का रस, चीनी, नारियल पाउडर, केसर या केसर की जगह आप येलो फूड कलर भी यूज़ कर सकते हैं, घी और टूटी फ्रूटी डेकोरेशन के लिए, सजाने के लिए। तो सबसे पहले हम दूध को उबाल लेंगे। दूध उबल गया है और इसके बाद गैस को हम बंद कर देंगे। बंद करने के बाद इसमें डालेंगे हम नींबू का रस जो हमने निकाल कर रखा है और इस तरह से इसे अच्छी तरह से चला लेंगे। दूध अच्छी तरह से फट गया है। अब हम इस तरह का कोई छन्नी लेंगे या फिर कोई सूती कपड़ा और उससे छेना को पानी से अलग कर लेंगे और साफ़ ताज़ा पानी से छेना को धो लेंगे ताकि इसका जो खट्टापन है नींबू वाला वो निकल जाए, हट जाए। इसे जाँत जाँत कर इस तरह से पानी से अलग कर लेंगे छेने को और इसे 10 से 15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे जाँत कर ताकि जो भी बचा खुचा पानी हो निकल आए। 15 मिनट के बाद इसे किसी प्लेट में निकाल कर अब इसे करीब 10 से 12 मिनट मैश करना है। आप जब 5 मिनट तक मैश करेंगे तो आपको लगेगा कि अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गया है, लेकिन नहीं, 5 मिनट 6 मिनट करके मत छोड़िए इसे। इसे 10 से 12 मिनट अच्छी तरह से मैश करें। तो मैंने यहाँ पर अच्छी तरह से छेने को मैश कर लिया है। अब इक्वल इक्वल मात्रा में हम इसे बांट लेंगे इस तरह से और ओवल शेप में इस तरह से हल्का लंबा शेप देंगे। अब इसका आकार बिल्कुल चिकना दें, बीच में क्रैक्स बिल्कुल भी ना रखें। ये रेडी है। अब चलते हैं चाशनी बनाने। तो 200 ग्राम चीनी हमने लिया है यहाँ पे, दो कटोरी है और इसमें अब मैं तीन गिलास पानी डालूँगी। चाशनी हमारी बिल्कुल पतली होनी चाहिए और चाशनी इतनी रखें कि 10 मिनट तक हमें इसमें पकाना है छेने को, तो आराम से वो फूल कर बड़ा हो सके और चाशनी सूखे ना। चाशनी में उबाला गया है, इसमें दो इलायची को तोड़कर हमें डालना है। अब इसमें इस चमचम को डाल लेंगे।
सभी चमचम को चाशनी में डालने के बाद हम इसे ढक देंगे और गैस का फ्लेम हाई रखेंगे। हाई गैस फ्लेम पर इसे 10 मिनट के लिए हम पकाएँगे। 10 मिनट हो चुके हैं। अब देखिए, ये बहुत ही अच्छी तरीके से फूल कर बड़ा हो गया है। गैस को हम बंद कर देते हैं और इसे एक एक करके किसी प्लेट में इस तरह से निकाल लेंगे। बहुत ही अच्छा चमचम हमारा बन गया है। तो ये हमारा चमचम निकल गया बाहर। अब चलते हैं अगले प्रोसेस में। एक पैन लेंगे, उसमें थोड़ा सा घी डालेंगे और आधा कप दूध, थोड़ा सा मलाई, दो से तीन चम्मच मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर अगर नहीं है तो आप दूध ही थोड़ा सा ज़्यादा इसमें ले सकते हैं। इन सबको अच्छी तरह से मिला लेंगे, गुठलियाँ इसमें ना बने, अच्छी तरह से इसे मिला लें। अब इसमें हम डालेंगे केसर वाला दूध, जो मैंने 10 मिनट पहले गर्म दूध में केसर रख के छोड़ दिया था। इससे इसका पीला कलर हो जाएगा और टेस्ट भी बहुत अल्टीमेट। केसर की जगह येलो फूड कलर भी डाला जा सकता है। चीनी लेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और इसे अच्छी तरह से मिलाएंगे। ये सारा दूध सूखने तक इसी तरह से इसे चलाते रहेंगे। ये देखिए, ये सूख कर कुछ इस तरह से हो गया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। कुछ देर में स्टफिंग हमारा ये ठंडा हो गया। अब चलते हैं इसे चमचम में भरने की तरफ। तो ये रहा हमारा नारियल पाउडर, जिसे हमें ऊपर से कोट करना है चमचम को। अब चमचम लेंगे, इस तरह से चाकू से हम बीच में आधा कट लगाएंगे और इसमें ये स्टफिंग को डालेंगे। इस तरह से हमें स्टफिंग को भरना है चमचम के बीच में और इसी तरह से सभी चमचम में स्टफिंग को डाल लेना है। सभी चमचम में स्टफिंग भरा जा चुका है। अब क्या करेंगे, एक एक चमचम को इस तरह से नारियल पाउडर में से कोट करेंगे और ये तैयार है। इसी तरीके से हम सभी चमचम को इस तरह से कोट कर लेंगे ऊपर से नारियल पाउडर में। ये मिठाई बहुत ही आसान भी है और बहुत ही टेस्टी। सभी को इसी तरह से रेडी कर लेंगे और आखिर में अब डालेंगे इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा सा ये टूटी फ्रूटी। तो ये चमचम अब बिल्कुल तैयार है फ्रेंड्स। रेसिपी अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें फ्रेंड्स। तो मिलती हूँ अगली रेसिपी में, तब तक के लिए गुड बाय।